Good morning everyone, जय Bholenath. Welcome again to my video. तो कैसे हैं आप सब लोग? I wish आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपना जो डेली वाला morning house cleaning routine होता है। I hope आप लोगों को अच्छा लगे और अगर किसी भी पॉइंट पे आप लोगों को मेरी वीडियो थोड़ी सी भी एंटरटेनिंग और अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करके मुझे मोटिवेट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट से बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है आगे फर्दर वीडियो बनाने के लिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप वीडियो देखते हैं, आपको थोड़ी बहुत अच्छी भी लगती हैं, then please do consider to subscribe my channel. It's completely free and it's really mean a lot to me. तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। टाइम हो चला है साढ़े सात का और इस टाइम तक मेरा छोटा बेटा चला गया है स्कूल, उसको ड्रॉप करके मैं आ गई हूँ और उसके बाद मैंने अपने बड़े बेटे को भी उठा दिया है, वो फ्रेश वगैरह हो रहा है और यहाँ पर मैं लग गई हूँ अपने काम पे। और सुबह सुबह का जो टाइम होता है ना, उस टाइम पे पूरा घर फैला होता है, <laughs> बेड फैला होता है, किचन काउंटर टॉप फैला होता है और चीज़ें जो हैं वो इधर उधर फैली पड़ी रहती हैं। तो सुबह सुबह बच्चे को स्कूल भेजने के बाद में सबसे पहला काम होता है चीज़ों को अपनी जगह पे रखना। तो उसके शूज़, स्लीपर, उसके कपड़े जो भी हैं मैंने उठा के रख दिए हैं साइड में। इस वाली साइड को ये बेड पे जो भी ब्लैंकेट्स वगैरह हैं उनको तह लगा के रख दी है, बेडशीट कर दी है ठीक। और उसके बाद यहाँ पे दो सोफ़े की चेयर ये यहाँ पे अंदर रूम में डली हुई है, इनको भी मैं मैनेजेबल कर दूँगी, मैनेज कर दूँगी। चीज़ें जितनी भी फैली हुई हैं उनको अरेंज कर दूँगी। और यहाँ पे जो सामने विंडो का और डोर का जो कर्टेन है वो हटा हुआ है इस टाइम पे। मेरा बड़ा बेटा खेल रहा था, पता नहीं उसका पैर फंसाया क्या हुआ, पर्दे में इलझ के वो गिर गया और उसकी वजह से जो रोड का हुक होता है ना, जिस पे रोड टिकी रहती है, वो टूट गई, निकल गए उसके जो नट बोल्ट थे। <laughs> तो वो अभी उसको लेकर आएंगे दूसरा, फिर उसको ड्रिलिंग कराना पड़ेगा, तो इसलिए ये यहाँ पे हटा हुआ रखा है। तो चलिए कोई नहीं, अब वीकेंड पे हस्बैंड आएंगे तो फिर इस बार देखिए कि मैं करा लूँगी। और चीज़ों को बस मैनेज करने के बाद में मैं यहाँ पे निकाल दे रही हूँ झाड़ू। वैसे तो सुबह सुबह लगा देती हूँ, लेकिन सुबह सुबह इतनी जल्दबाजी रहती है क्योंकि टिफ़िन तैयार करना होता है, बच्चे को तैयार करना होता है, तो बस फटाफट वाली झाड़ू लगाती हूँ उस टाइम पे। तो इस किचन वाले एरिया में, क्योंकि बिना झाड़ू लगाए हमारे यहाँ पे किचन में नहीं आ, काम करते हैं, तो बस पाँच मिनट वाली लग जाती है, मतलब एकदम झटपट से बस। फिर उसके बाद मैं लग जाती हूँ किचन में। और अब मैं लगाती हूँ अच्छे से शांति से बैठ बैठ के पूरे घर में झाड़ू निकाल देती हूँ।
और उसके बाद देखिए मैं आ गई थी किचन में और आप जैसा कि देख पा रहे हैं किचन पूरी तरह से इस टाइम पे फैली हुई है। कुछ जो <laughs> बर्तन धुले हुए रखे थे साइड को मैंने उनको पहले हटा मतलब रख दिया है स्टैंड पे और काउंटर टॉप को मैं साफ़ कर दे रही हूँ, डिक्लेटर कर दे रही हूँ, सारा सामान हटा दूँगी। जो थोड़ा बहुत बचा है सुबह में सब्ज़ी वगैरह जो बनाई थी उसको मैंने पलटा के एक बाउल में रख दिया है। और इस बीच में मैंने बड़े बेटे को चाय नाश्ता भी दे दिया था और उसके बाद पहले मैं सूखे कपड़े से काउंटर टॉप को और गैस टॉप को कर दूँगी साफ़।
और सुबह सुबह के टाइम में जब सबसे ज़्यादा मैसी वाला एरिया होता है ना, वो होता है किचन। तो देखिए ढेर सारे बर्तन हो गए थे, फटाफट से मैंने बर्तन साफ़ करके रख दिए हैं साइड को, उनका पानी निकल जाएगा तब तक मैं दूसरे काम लगा कर लूँगी, उसके बाद कर लगा दूँगी उनको स्टैंड पे। और यहाँ पे बीच में आ, एक भैया आ गए थे, उनको कुछ देना था तो मैंने वो दे दिया है। और उसके बाद फटाफट से मैं लग गई हूँ अपने गैस टॉप को और काउंटर टॉप को क्लीन करने के लिए। और इस टाइम पे बस मैं एक बार सूखे कपड़े से साफ़ कर देती हूँ पहले, जो भी पार्टिकल्स गिरे हुए होते हैं, फूड पार्टिकल्स रहते हैं गैस पे या उस पर, और उसके बाद फिर कपड़े को गीला करके साफ़ कर देती हूँ। एक बार तो सूखे और गीले कपड़े से करती हूँ इस टाइम पे दिन में। और जो अच्छी वाली cleaning होती है, लाइक इसको विम से या किसी प्रोडक्ट से, स्क्रबर से अच्छे से क्लीन करना होता है, वो मैं करती हूँ रात में, रात का खाने के बाद में। सो यही होता है मेरा एवरीडे वाला। तो देखिए फटाफट से बस मैंने गैस स्टॉप को क्लीन कर दिया है, उसके बाद काउंटर टॉप को भी कर दिया है, साथ में बर्तन लगा दिया है साइड में। और एक बार इससे अच्छे से अपने पूरे काउंटर टॉप को पोंछ दूँगी तो फिर ये तैयार हो जाएगा अपने आगे के काम करने के लिए नीट एंड क्लीन। क्योंकि किचन जितनी मैनेजेबल होती है ना, उतना ही काम करने में अच्छा लगता है। और ले हम लेडीज़ का, स्पेशली housewife का सबसे ज़्यादा टाइम किचन में ही जाता है। सुबह, दोपहर, शाम तीन तीन तो मेन मील होते हैं और बीच बीच में चाय, स्नैक्स, ये सब होता ही रहता है। तो <laughs> मुझे लगता है कि seventy to eighty percent time तो हमारा जो है वो किचन में स्पेंड होता है। तो किचन साफ़ सुथरी होनी बहुत <laughs> ज़रूरी होती है। वैसे तो सफाई हर जगह ही होनी चाहिए। तो ये वीडियो में तो जाता है कि 10-15 मिनट की वीडियो जाती है, उसमें सारा काम हो जाता है, लेकिन लिटरली ये सारा काम करने में एक से डेढ़ घंटा सुबह का लग जाता है। तो देखिए बस मेरी सारी चीज़ें हो गई हैं। उसके बाद अब टाइम आता है मॉपिंग का, जब सारी चीज़ें अरेंज हो जाती हैं, किचन साफ़ हो जाती है, उसके बाद मैं मॉपिंग करती हूँ लास्ट में। सो मैं बस मॉप हेड से लगा दूँगी सारे में पोछा। बैठ के लगाना मेरे लिए थोड़ा पॉसिबल नहीं होता है, घुटनों में पेन होता है, लेकिन आजकल मैं कोशिश सोच रही हूँ कि लगाया करूँगी, बट जब भी कोशिश करती हूँ ना तभी बैठ के उठने में थोड़ी दिक्कत रहती है, तो बस फिर बाद में इसी से लगा देती हूँ फटाफट से।
तो फ्रेंड्स देखिए cleaning मेरी हो गई है ऑलमोस्ट डन और अब मुझे रखना है दूध पकने के लिए। आज क्या है, जो दूध वाला भगोना ना वो खाली नहीं था तो सुबह में मैंने जग में पलटा के रख दिया था। उसको मैंने थोड़ा सा दूध था उसमें कल कल के दिन का तो उसको मैंने पलटा के साफ़ कर दिया है और अब मैं उसमें रख दूँगी पकने के लिए। भगोना तो वैसे दूसरा था, लेकिन जो दूसरा है ना वो एलुमिनियम का है। दो भगोने मेरे पास स्टील के हो रखे हैं, एक एलुमिनियम का है। तो मैं मोस्टली ना दूध स्टील वाले में ही पकाना <laughs> पसंद करती हूँ, एलुमिनियम वाला मैं यूज़ नहीं करती हूँ। उसमें मैं जैसे घी भी ताने के काम आ जाता है, जैसे मलाई होती है ना उससे जो मक्खन निकलता है तो मैं घी बना लेती हूँ उसमें रख के। तो ये कल मैंने नहीं किया था, इसका पलटाया था दूध, तो आज मैंने साफ़ करके अब इसको रख दिया है पकने के लिए। फ्लेम को कर दिया था बिल्कुल लो और मीनवाइल मैं चली गई थी नहाने के लिए, क्योंकि मैंने बीच में पानी लगा दिया था गर्म होने के लिए। और इतना पानी अब मतलब इतनी ठंड होने लगी है ना कि ठंडे पानी में अब नहाना नहीं नहाया जाता है मेरे से सुबह सुबह, तो मैं बस गर्म लगा लेती हूँ। तो रॉड है उससे लगा के मैंने एक बाल्टी पानी गर्म कर लिया और फटाफट से ले लिया है शावर। उसके बाद अब हल्का फुल्का सा कर लेती हूँ टचअप एंड डन। तो morning वाला जो रोज़ वाला cleaning वाला रूटीन होता है ना, वो तो मेरा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। उधर को मैंने मशीन में डाल दिए हैं कपड़े धुलने के लिए साथ के साथ, और अब मैं फटाफट से जाऊंगी देखने के लिए दूध बॉयल होने वाला होगा, उसको मैं थोड़ा सा अगर कसर होगी तो फ्लेम को हाई करके उसको पका के रख दूंगी। तो यही होता है रोज़ का सुबह सुबह का। और टाइम की मैं बात करूँ तो लगभग नौ बज गए हैं, सवा सात या साढ़े सात मैंने किया था, तो लगभग डेढ़ पौने दो घंटा रोज़ लग ही जाता है पूरा काम आ, समेटने में। तो ये देखिए इधर दूध भी हो गया है और
आयुष बैठ भी जाया कर बेटा कभी कभी बैठ के देख लिया करो। भूख लग रही है?
ये ना मोस्टली लेट के देखता है टीवी।
इतनी ज़ोर से। बस मम्मी अभी बनाएँगी।
मैं बोलती हूँ बेटा कभी कभी बैठ जाया करो, बैठना भी अच्छा होता है, बट वो मैं उसको सामने रहती हूँ ना तो थोड़ा सा बैठ जाता है, वरना मोस्टली लेटता ही है, बैठना इसको पसंद ही नहीं है।
अभी तो पराठे खिलाए थे दो तीन घंटे पहले। अभी नहीं थोड़ी देर में बनाऊँगी। ना।
और यहाँ पे मैं बाहर को आई थी ना, ये दो चेयर और ये स्टूल रखा रहता है, इसके ऊपर मैं एक वाश रख देती हूँ, छोटा सा फ्लावर पॉट। तो मुझे इस पर थोड़ी सी डस्ट दिखाई दी तो मैंने सोचा चलो इसको मैं कर देती हूँ। वैसे ये सब काम तो नहाने से पहले करना चाहिए, पर मैं ये रोज़ का तो होता नहीं है ना, तो तीन चार दिन में मैं एक बार कर देती हूँ, क्योंकि यहाँ पे ना थोड़ा ओपन एरिया है तो डस्ट आ ही जाती है। और इनका जो <laughs> कलर भी है ना, कॉफ़ी कलर है, तो हल्की फुल्की सी डस्ट है ना वो भी दिखाई देती है। तो मैं यहाँ पे आई, मुझे लग रहा था, मैंने कहा चलो मैं इसको भी आ, कर देती हूँ साफ़। तो बस बैठ गई थी, मुश्किल से दो से तीन मिनट जाएगा और ये काम हो जाएगा। तो बस दोनों चेयर और स्टूल को मैं अच्छे से साफ़ कर दूँगी। और उसके बाद अब मैं करूँगी अपने किचन में खाने की तैयारी। देखती हूँ कि क्या बनाऊँगी, दाल वाल भिगा के रख दूँगी, आधा एक घंटा भीग जाती है ना, फिर उसको मैं स्टीम करती हूँ, तो मतलब गैस भी बचती है और सही भी रहता है, क्योंकि दाल थोड़ी सॉफ्ट हो जाती है, फिर उसमें टाइम कम जाता है उबलने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, बस morning जो रोज़ वाला cleaning routine होता है वो तो यही होता है, जो कि मैंने आज आप लोगों के साथ किया है शेयर। और अगर किसी भी पॉइंट पे थोड़ा सा अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो को करती हूँ मैं यहीं पे अब बाइंड अप, मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video and bye bye.